स्वाज़त हैं आप सबका बनारसी मंपे, आप सबको अश्टुमी की हादिक शुपकामना है, आज का दिन खास होता है, तो इसलिए आएए बनाते हैं वरत में खाने वाली ठाली, आज मैं सिंगाडे के यांते का हल्वा बनाऊंगी, उसमें शक्कर पड़ेगा घी और पानी, जितना सिंगाडा काटा इतना ही घी पड़ेगा, असकर अपने स्वादानों साब डालेगे, ठीक, सिंगाडा हल्वा बनाने के लिए हम कडाई ले लेंगे, उसे तेज ग्यास पर चालू करेंगे, फिर डालेंगे घी, घी को गरम होने देंगे, घी गरम हो चुका है, अब ह इसे हम अच्छे से भून लेंगे, ये ब्राउन होने तक, कितना मिनिट लगता है मम्मी इसको भूजने के लिए, आधा मिनिट अच्छा, इसको आधा से दो मिनिट तक भूज लीजिए, फिर दिखाते हैं कैसे ब्राउन दिखेगा, ये देखिए हो गया है ब्राउन, अभ अभी हम इसमें डालेंगे पानी, थीरे-थीरे पानी डाली है, कितना पानी डालेगा ममने इसमें हाफ गलास, पानी तो जतना आटा होता है उतना पानी डलता है, अभी ये रेडी है अब हम इसे प्लेट में डालके इसकी बर्फी बनाएंगे दिखाते हैं कैसे देखिए सिंगाडी का हल्वा हो गया है अभी हमने इसे प्लेट में फैला दिया है पाट करेंगे और फिर इसकी बर्फी बनाएंगे मैं फ्रूट का रायता बनाऊंगी, आपके पास जो भी फ्रूट हो उसका भी बना सकते हैं, तो पहला मैं एपल, केला, दही, शक्कर का रायता बनाऊंगी, आज साथ में जब बना के आप लोगों को दिखाऊंगी, इस तरह से दही फेट लीजिए, इस तरह से फेटिये दही और उस पे थोड़ी सी शक्कर डाल सकते हैं स्वाद अनुसार, यदि आपको डायबिटीक हो तो नाच्रल फ्रूट सम डाल रहे हैं, तो नाच्रल टेस्ट होता है उसका अपना, फिर से वापस से मिक्स कर लीजिए एक बार, इस तरह से हमने काट अगर आपका अपना नहीं है तो आप इसमें चाट मसला बगर डाल सकते हैं और भी फूट्स डाल सकते हैं जैसे अनारदाना हो, किवी हो या तो फिर अपैर अगर डाल के लिख सकते हैं, हम आपको साइड डिश दिखाने वाले हैं, मिर्ची को ऐसा बीच से फाड लीजिए इस तरह से भरेंगे इमली बुनावा जीरा नमक का पेस्ट, इमली का प्यूरे ले लिया है, बुनावा जीरा और नमक को मिक्स करके इसमें हम भर रहें, और फिर ये मिर्ची को हम शालो फ्राइ करेंगे, दिखाते हैं कैसे, हमने यहाँ पे सारी मिर्ची भर ली है, अभी ह तावा गरम करेंगे, उस पे तेल डालेंगे और फिर इसको शालो फ्राइ करेंगे, दिखाते हैं कैसे, अभी हम यह तेल गरम हो चुका है, इसमें डालेंगे मिर्ची, इसमें पर्टी है, पक रही है, मिर्ची अच्छे से, अभी हम दिखाते हैं कैसे, निकालेंगे, और फिर फैनल प्लेट आपको दिखाते हैं कैसे दिखते हैं, देखें, फाइनल ऐसे दिखती है, अश्टुमी इस मार्ग दे वन गॉड़ेस महा गॉड़ी और अवतार गॉड़ेस दुर्गा इस वोर्षिब, अन देखें, मेनी हिंदू फैमिलीज दू कन्या पूजन और कन्या भूल। हम आज लेंगे उबला हुआ कंद, इसको कंद भी बोलते हैं, सकरकंदी भी बोलते हैं, तो इसको मैं लेके उबला और राजगीरा के आटा में मिक्स करूँगी, अगर जरूरत पड़े तो पानी डालूँगी, आज इसकी पूरी बनाते आप लोगों पो दिखाऊंगी, ठीक यहाँ पर हमने कंद को ग्रेट कर लिया है, अब भी हम इसे मच लेंगे और इसमें डालेंगे राजगीरा का आटा, राजगीरे का आटा डालके हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यह देखिए आटा रेडी हो गया है, अब साइड में थोड़ा राजगीरा आटा ले लीजिए, अभी हम आपको दिखाते हैं कैसे बिलेंगे हम पूरी, थोड़ा सा आटा ले लीजिए, अच्छे से पूरी की तरह गोल गोल बनाइए इसे, ऐसे बेलते रहे हैं, अगर पूरी चिपक रही है, तो जो गरम तेल हमने किया है, वो तेल डालिए थोड़ा सा, फिर पूरी नहीं चिपकेगी, बिल्कुल नहीं चिपकेगी, देखिए इस तरह से, यहापे हमने तेल ग यह देखिए, पूरी कैसे अच्छे से फूलती है, फिर इसे पल्टी है, दोनों साइट से उसको ब्राउन करिए, थर्टी सेकंज, थर्टी सेकंज लगता है पूरी को पकने के लिए, एक बार यह ब्राउन हो जाएगी, फिर हम इसे निकालेंगे, और दूसरी पूरी तलेंगे, यह देखिए, आज मैं उप्वास की सबजी बना रहे हूँ, पूरी के साथ खाने के लिए, उबला हुआ दो दो आलूलिया है, दो मिर्ची है, सेंधा नमक है, तड़के के लिए जीरा है, हरी धनिया पत्ती है, इसकी सबजी बनाएंगे, और आप लोग देखिए, इस ग्रोदियांगे, हमें कड़ाई ले ले लेंगे, उसमें डालेंगे तेल, मीडियम से तेज आज पर, तेल गरम हो दो मिर्ची, अभी हम इसमें डालेंगे उबला हुआ आलू फोड़के, इस तरह से, इसे अच्छे से चलाके, हम अभी इसमें डालेंगे, नमक, वादनुसार, यह आलू हो गया है, इसको हम धन्या पत्ता से गार्निश करेंगे, और यह आलू की सब्गी रेडी है खाने के लिए, होप आप सबको हमारी रेसिपी अच्छी लगी, डू ट्राइए शेयर एक्स्पीरिंस विद उस इन दे कॉमेंट सेक्षिन, देखते रहे हमारे वीडिय लगे किन्राइद कि अट्राइ बनार्सी मूम, बाइ खाल बस्ता से उस डू हरा ऑड शेयर कॉमेंट सेक्षा चाहित टेक्तार कॉमेंटения का।